में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम इसके सामान्य परिचय के बारे में देखेंगे। कौटिल्य उनके द्वारा रचित ग्रंथ अर्थशास्त्र के बारे में किसी गंभीर अध्ययन से पहले इस तथ्य का उल्लेख करना दिलचस्प होगा कि 19वीं सदी तक भारत सहित संपूर्ण आधुनिक युग का प्रबुद्ध वर्ग कौटिल्य के इस ग्रंथ से पूर्णतः अपरिचित था। किंतु विभिन्न प्राचीन राजनीतिक एवं साहित्यिक ग्रंथों में कौटिल्य उनके ग्रंथ अर्थशास्त्र का जो उल्लेख मिलता है, उसके आधार पर यह अवश्य माना जाता है कि अतीत में कौटिल्य नामक श्रेष्ठ राजशास्त्री अवश्य हुआ और उसने अर्थशास्त्र नामक ग्रंथ की रचना की, जो अनुपलब्ध है। यह दैवीय संयोग था कि सन 1905 में तंजोर के एक ब्राह्मण ने कौटिल्य अर्थशास्त्र की एक हस्तलिखित पांडुलिपि तत्कालीन मैसूर रियासत के प्राच्य पुस्तकालय को भेंट की और तब इस पुस्तकालय के अध्यक्ष श्याम शास्त्री के विशेष प्रयत्नों से सन 1909 ईस्वी में इस ग्रंथ का प्रकाशन संभव हुआ। विदित समाज में जिस आचार्य को कौटिल्य के नाम से जाना जाता है, उसका वास्तविक नाम विष्णुगुप्त शर्मा है और भारत भारतीय जनमानस मानस उन्हें चाणक्य के नाम से जानता है। यद्यपि चाणक्य का नाम उसके पिता का है, किंतु जनमानस ने स्वयं कौटिल्य को चाणक्य नाम से याद रखा है। संभवतः उसे कौटिल्य नाम इसलिए दिया गया कि उसका जन्म कुटिल नामक गोत्र वाले ब्राह्मण वंश में हुआ था। कुछ विद्वानों का मत है कि कौटिल्य के गोत्र का नाम कौटिल्य है, जिसकी स्थापना कौटिल्य नामक ऋषि के नाम पर हुई थी। इस दृष्टि से कौटिल्य का वास्तविक नाम कौटिल्य होना चाहिए। कौटिल्य वास्तव में कौटिल्य का अपभ्रंश तो है ही, यह अर्थ की दृष्टि से भी दूषित है। कौटिल्य का अर्थ है कपटी, किंतु वर्तमान काल में कौटिल्य नाम ही प्रचलित है और इसलिए इसे अपनाया गया। ऐतिहासिक दृष्टि से कौटिल्य ईस्वी पूर्व तीसरी सदी के आचार्य हैं। उनका जन्म प्राचीन भारत की प्रसिद्ध नगरी तक्षशिला में हुआ था। कौटिल्य की गणना प्राचीन भारत के महानतम आचार्यों में की जाती है। उन्हें दर्शन, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र आदि के साथ ही धनुर्वेद, शास्त्र विद्या का असाधारण ज्ञान था। उनका प्रमुख व प्रिय कार्य अध्यापन था और उनकी गणना उस नालंदा विश्वविद्यालय के सफलतम शिक्षकों में थी जो तत्कालीन भारत के श्रेष्ठतम विद्या प्रदान करने के लिए सुप्रसिद्ध थे। कौटिल्य तपस्वी एवं त्यागी प्रवृत्ति के ऐसे श्रेष्ठ आचार्य थे जिनकी व्यवहारिक राजनीति और राज वैभव में कोई प्रत्यक्ष रुचि नहीं थी, किंतु परिस्थितियों ने उसे व्यवहारिक राजनीति में भाग लेने के लिए बाध्य कर दिया और अपनी प्रतिभा के बल पर वे तत्कालीन भारतीय राजनीति का प्रभावशाली केंद्र भी बन गए थे। इस संबंध में कुछ प्रमुख घटनाएं हैं जिन्हें हम यहाँ देख सकते हैं। पहला, तत्कालीन मगध साम्राज्य के सम्राट महापद नंद का द्वारा कौटिल्य द्वारा अपमान। दूसरा, भारत पर यूनानी वीर पुरुष सिकंदर का आक्रमण। प्रथम घटना ने कौटिल्य को नंद वंश के शासन का अंत करने की प्रतिज्ञा करने को मजबूर किया और द्वितीय घटना ने यह प्रेरणा दी कि भविष्य में किसी विदेशी के आक्रमण से संपूर्ण भारत की रक्षा के लिए एक अत्यंत शक्तिशाली केंद्रीय सत्ता की स्थापना की जरूरी है। कौटिल्य को अपने उपरोक्त उद्देश्यों में सफलता तब प्राप्त हुई जब उन्होंने अपनी कुटिल एवं काट्य नीति के द्वारा नंदवंश तथा इसके शासन का विनाश किया तथा राजपथ पर अपने प्रिय वीर आज्ञाकारी व संयमी शिष्य चंद्रगुप्त मौर्य को बैठाया और इस प्रकार इतिहास प्रसिद्ध उस मौर्य साम्राज्य की स्थापना हुई जो अपने विस्तार, शक्ति एवं व्यवस्था में अनुपम था। स्वयं कौटिल्य ने इस साम्राज्य में प्रधानमंत्री पद स्वीकारा, किंतु इस पद पर भी कौटिल्य का जीवन अत्यंत सादगी वाला रहा और उनके लिए राजसत्ता, राष्ट्र सेवा एवं अभ्युत्थान का साधन ही रहे। अब हम देखते हैं कि उनके द्वारा रचित ग्रंथ अर्थशास्त्र की एक विवेचना। प्राचीन भारतीय राजशास्त्र के इतिहास में कौटिल्य कृत अर्थशास्त्र का अद्वितीय स्थान है। इस ग्रंथ की विवेचना निम्नलिखित आधारों पर की जाती है। पहला, अर्थशास्त्र का रचयिता एवं रचनाकाल, अर्थशास्त्र की प्रकृति अर्थात ये एक राजनीतिक ग्रंथ है, अर्थशास्त्र की विषय वस्तु, अर्थशास्त्र की शैली एवं भाषा, उसकी अध्ययन पद्धति और अर्थशास्त्र का प्रभाव। अर्थशास्त्र का रचयिता एवं रचनाकाल। अर्थशास्त्र के लेखक इस ग्रंथ के रचनाकाल के बारे में दो प्रमुख मत बताते हैं। पहला, मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु एवं महामंत्री आचार्य विष्णुगुप्त शर्मा अर्थात कौटिल्य अर्थशास्त्र के रचयिता थे और इस दृष्टि से इस ग्रंथ का रचनाकाल ईस्वी पूर्व तीसरी सदी है। इस बारे में दूसरा प्रमुख मत है कि उपलब्ध अर्थशास्त्र किसी अज्ञात विद्वान द्वारा निर्मित एक अप्रमाणिक जाली ग्रंथ है जिसे कौटिल्य नामक कल्पित नाम से एक ग्रंथ की रचना की। इस ग्रंथ के अनेक अंश ऐसे हैं जिनके आधार पर यह अनुमान लगाया जा सकता है कि इस ग्रंथ की रचना ईसा के बाद पहली से चौदहवीं चौथी शताब्दी में हुई। इस मत का समर्थन Winternitz, Joly, A B Kelth, E A Johnson, Arvind Nath Bose, Hemchandra Rai आदि ने किया। दूसरा, अर्थशास्त्र की विद्या संबंधी प्रकृति। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में कुल चार प्रकार की विद्याएं स्वीकारी हैं। पहला आन्वीक्षिकी, दूसरी त्रयी, तीसरी वार्ता और चौथी दंडनीति। उन्होंने अपने ग्रंथ अर्थशास्त्र का मुख्य विषय दंडनीति अर्थात राजशास्त्र को ही स्वीकारा है।
महाकवि दंडी ने कौटिल्य के अर्थशास्त्र को दंडनीति कहा है। कौटिल्य ने अपने ग्रंथ अर्थशास्त्र के प्रथम अध्याय में यह बताया कि वे दंड नीति की विवेचना कर रहे हैं। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र को परिभाषित करते हुए कहा कि मनुष्य की जीविका को अर्थ कहते हैं और मनुष्यों से युक्त भूमि भी अर्थ कही जाती है, और जो शास्त्र इस भूमि की प्राप्ति तथा इसकी रक्षा के उपायों को बताता है उसे अर्थशास्त्र कहा जाता है। वस्तुतः कौटिल्य सहित प्राचीन भारतीय राजशास्त्रों ने भूमि को समस्त संपदाओं का स्रोत एवं आधार माना है और इस भूमि की प्राप्ति एवं रक्षा करने वाली संस्था ही राज्य है। अर्थशास्त्र में कौटिल्य का आशय दंडनीति राजशास्त्र से ही है। यह बात उनके अग्रलिखित कथन से भी स्पष्ट हो जाती है कि संपूर्ण शास्त्रों का क्रमबद्ध अध्ययन करके और उनको प्रयोग को भलीभांति जानकर ही नरेंद्र अर्थात राजा के लिए हम शासन की विधि की रचना कर रहे हैं। अर्थशास्त्र की विषय वस्तु। अर्थशास्त्र की संपूर्ण विषय वस्तु अत्यंत व्यापक है, जैसे इसमें निम्नलिखित चीजों को बताया गया। पहला अधिकरण राजवृत्ति निरूपण। इसमें राजा के जीवन और उससे संबंधित समस्याओं पर विचार किया गया। इसकी प्रमुख विषय वस्तु विभिन्न विद्याओं पर विचार, अमात्य व मंत्रियों की नियुक्ति, गुप्तचरों का निरूपण, राजा की स्वजनों से रक्षा, विष प्रतिकार उपाय, राजभवन निर्माण आदि। दूसरा अध्यक्ष प्रशासन। इस अधिकरण में शासन के विभिन्न विभागों के अध्यक्षों की नियुक्तियों कार्यों का विवरण है, जैसे सन्निधाता, समादर्ता, अक्षपटल, स्वर्णाध्यक्ष, शुल्काध्यक्ष, शीताध्यक्ष और विभिन्न प्रकार की सेनाओं के अध्यक्षों के कर्तव्य। तीसरा है न्याय निरूपण। इसके अंतर्गत धर्मशास्त्र के अनुसार न्याय विभाग के संगठन, विभिन्न प्रकार के विवादों एवं न्यायिक प्रक्रिया पर प्रकाश डाला गया। चौथा है कंटक शोधक। इसके अंतर्गत समाज के सामान्य जीवन में विभिन्न प्रकार की आपराधिक बाधाएँ उत्पन्न करने वालों के लिए दंड विधान का उल्लेख है, जैसे शिल्पकारियों, व्यापारियों, कृत्रिम सिद्ध पुरुषों, चोरों आदि के गुप्त एवं प्रकट अपराधों से देश की रक्षा हेतु उन्हें दंडित करना आदि। पांचवा अध्याय है योग व्रत निरूपण। इस अधिकरण में राज्य भृत्यों के कर्तव्यों का और उनमें से जो अराजभक्तों उनके लिए दंड के नियमों का विवरण किया गया, जैसे कोष का संग्रह, राजभृत्यों का भरण पोषण, उनका व्यवहार, व्यवस्था आदि। छठा प्रकृतियों का निरूपण। राजमंडल के विभिन्न राज्यों की प्रकृतियों के गुण पर विचार किया गया और शत्रु राज्य को वश में करने के उपायों को बताया गया। सातवां है सतगुणों का निरूपण। इसके अंतर्गत षटगुण नीति के उद्देश्य, उनके प्रकार, उनकी उपयोगिता और व्यवहारिक प्रयोग पर बल दिया गया।
आठवां अध्याय है व्यसनों का निरूपण। कौटिल्य ने राज्य की विपत्तियों के मूल कारणों को व्यसन कहा है और इन्हें दूर करने के उपायों पर विचार किया है। इस दृष्टि से राजा प्रकृतियों तथा सामान्य पुरुषों के व्यसनों की विवेचना की गई है। कौटिल्य ने पीड़न वर्ग, बल व्यसन, कोष वर्ग व्यसन, मित्र व्यसन आदि पर प्रकाश डाला। नवा अध्याय है आक्रमण का निरूपण। शत्रु को विजय करने के लिए शुरू किए जाने वाले प्रस्थान से पहले विचारणीय विषयों की विवेचना की गई है, जैसे सैन्य शक्ति, देश व काल के बलाबल पर विचार, सैन्य संगठन, आक्रमण का समय, उत्पन्न होने वाले विभिन्न विपत्तियों तथा इनके समाधान आदि। दसवां अध्याय है युद्ध का निरूपण। इसके अंतर्गत शत्रु से होने वाले युद्ध में विजय प्राप्ति हेतु युद्ध संबंधी नियमों का उल्लेख है, जैसे सैन्य छावनी का निर्माण, युद्ध के दौरान अपनी सेना की रक्षा, कूट युद्ध के भेद, युद्ध के योग्य भूमि, विभिन्न प्रकार की सेनाओं के कार्य, सैनिक व्यूह रचना आदि। ग्यारहवा है संघव्रत निरूपण। कौटिल्य ने संघ राज्यों के विनाश पर विचार करते हुए उनमें भेद डालने के उपायों की रचना की है। बारहवां अध्याय अबलिसीय का निरूपण। इसके अंतर्गत निर्बल द्वारा बलवान शत्रु राजाओं के प्रतिकार के उपायों पर विचार किया है। दूतग्राम, मंत्रयुद्ध, राजमंडल, सेनापतियों आदि। तेरहवां अध्याय दुर्ग प्राप्ति के उपायों का निरूपण। इस अधिकरण में शत्रु के दुर्गों पर अपना अधिकार करने के उपायों की विवेचना की गई, जैसे योग वामन, उपजाए अपने गुप्तचरों द्वारा शत्रु देश में निवास व विचरण, शत्रु दुर्ग को घेरना व तोड़ना आदि। चौदह अध्याय औपनिषद निरूपण। इसमें शत्रु सेना पर विष, जादू व टोने के प्रयोग, शत्रु द्वारा अपनी सेनाओं पर किए गए ऐसे प्रयोगों के प्रतिकार के बारे में बताया। और लास्ट है पंद्रह अधिकरण, तंत्र युक्ति का निरूपण। इसमें अर्थशास्त्र के अर्थ की सामान्य विवेचना प्रस्तुत की गई और बत्तीस तंत्र युक्तियों को बताया गया। अंत में यह भी बताया गया है कि अपने क्रोध से नंद राजा से भूमि का उद्धार करने वाले कौटिल्य ने इस ग्रंथ की रचना की। कौटिल्य के अर्थशास्त्र की शैली व भाषा। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र की रचना गद्य व पद्य दोनों के संयोग से की है, किंतु अधिकांशतः भाग गद्य का ही है। गद्य भाग सूत्रों के रूप में जिनकी व्याख्या भी कौटिल्य ने प्रस्तुत की है। संभवतः इनमें उनका उद्देश्य यही रहा कि उनके सूत्रों के अभिप्राय के बारे में कोई संदेह नहीं रहे। इस ग्रंथ के पद भाग में कुल तीन सौ पचहत्तर या 375 श्लोक या पदंश है। अधिकांश श्लोक प्रत्येक अध्याय के अंत में निष्कर्ष रूप में लिखे गए हैं और उनमें से कुछ कौटिल्य के पूर्ववर्ती ग्रंथों में अथवा उनके बाद के ग्रंथों में उसी रूप में या कुछ भेद के साथ उपलब्ध हैं। Thank you.